हम कक्षा दस की हिंदी पढ़ रहे हैं और हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है क्षितिज। क्षितिज के अंतर्गत हम काव्य खंड पढ़ रहे हैं, अध्याय है छः और हमारे आज के जो कवि हैं वो हैं नागार्जुन। देखो बच्चों, नागार्जुन भी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और जयशंकर प्रसाद जी की तरह छायावादी कवि थे। मतलब इनको छायावादी कवि भी कह सकते हैं और छायावादेतर काल वाले कवि भी कह सकते हैं। ये उस वक्त आए जब छायावादी काल ख़त्म होने वाला था और छायावादी काल के बाद में जो समय चल रहा था वो उस समय में नागार्जुन आए, तो इन्हें छायावादेतर काल के कवि या छायावादी काल के कवि भी कह सकते हैं। देखो बच्चों, आज हम सर्वप्रथम कवि परिचय पढ़ेंगे, फिर हम पाठ परिचय पढ़ेंगे, तत्पश्चात कवि नागार्जुन की लिखी हुई कविता यह दंतुरित मुस्कान, इसके बारे में हम शब्दार्थ और भावार्थ के साथ सप्रसंग व्याख्या करेंगे। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हम कवि नागार्जुन का जीवन परिचय जानेंगे, यानी उनका जन्म कहाँ हुआ, उन्होंने शिक्षा कैसे प्राप्त की, उनकी मृत्यु कब हुई, उन्होंने कितने कितने साल तक साहित्य लिखा, हम ये जानेंगे सर्वप्रथम। देखो बच्चों, नागार्जुन का जो जन्म था वो बिहार के दरभंगा जिले के सतलखा गांव में सन 1911 में हुआ। कहाँ हुआ? बिहार के सतलखा गांव में सन 1911 में हुआ और जिला था दरभंगा। देखो, उनका पूरा नाम, जो पुराना नाम था, मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र था, ना कि नागार्जुन था। नागार्जुन तो वो बाद में लिखने लगे और नागार्जुन के अलावा उन्होंने अपना बिहारी कविताओं में एक नया नाम और दिया था, यात्री, जिसके नाम से वो कविताएं लिखा करते थे। तो उनका मूल नाम था वैद्यनाथ मिश्र। आरंभिक शिक्षा उनकी संस्कृत पाठशाला में हुई और फिर अध्ययन के लिए वे बनारस और कोलकाता गए। यानी कोलकाता का पुराना नाम कलकत्ता था, यानी कैलकटा। इंग्लिश में जब अंग्रेज लोग थे, जब कलकत्ता को कैलकटा कहा करते थे और कैलकटा, कैलकटा से बना कलकत्ता, और आज जो आधुनिक नाम है कलकत्ता का वो है कोलकाता। तो देखो, इनकी एक शुरुआत की जो शिक्षा थी वो संस्कृत पाठशाला में हुई। ये आज़ादी से पूर्व के थे क्योंकि इनका जन्म, जन्म सन 1911 में हुआ और अध्ययन के लिए ये कहाँ गए? पहले बनारस गए और फिर कोलकाता चले गए। 1936 में वे श्रीलंका गए। श्रीलंका क्या है? श्रीलंका हमारे भारत के दक्षिण में स्थित एक अलग देश है, जहाँ पर बौद्ध धर्म बहुत पूरी तरह फैला हुआ था और बौद्ध धर्म भारत से ही श्रीलंका में गया था। यानी भारत में बिहार में जो बौद्ध धर्म फैला, बिहार से शुरू हुआ बौद्ध धर्म मगध से, यानी मगध बिहार में था, वहाँ से शुरू हुआ बौद्ध धर्म पूरे भारतवर्ष में फैला और भारतवर्ष से वही बौद्ध धर्म श्रीलंका चला गया। तो जब ये 1936 में श्रीलंका गए तो वहाँ जाकर ये बौद्ध धर्म में दीक्षित हुए, यानी इन्होंने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली।
दो साल प्रवास के बाद, यानी दो साल श्रीलंका में रुकने के बाद 1938 में ये अपने स्वदेश यानी भारत लौट आए। घुमक्कड़ी और अक्खड़ स्वभाव के धनी नागार्जुन ने अनेक बार संपूर्ण भारत की यात्रा की। घुमक्कड़ यानी भ्रमण करने वाला स्वभाव, जैसे भक्ति काल के कवि कबीर थे उसी तरीके का स्वभाव इनका था। ये भी उन्हीं की तरह घूमते फिरते रहते थे और अक्खड़ स्वभाव के थे। और इन सब के अक्खड़ स्वभाव और घुमक्कड़ स्वभाव के होने के कारण इन्होंने संपूर्ण भारत की कई बार यात्रा की और सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनका देहांत हो गया। यानी जन्म हुआ उनका 1911 में और पूरे भारत की कई बार यात्रा करने के पश्चात और बहुत सारा साहित्य लिखने के पश्चात सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनका देहांत हो गया। देखो बच्चों, नागार्जुन का अब हम काव्य परिचय देखेंगे कि उन्होंने कौन-कौन सी कृतियां लिखी थी। देखो, नागार्जुन की प्रमुख काव्य कृतियां हैं युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली। देखो ये जो है ना हजार हजार बाहों वाली, इस पे तो एक बार सीरियल बनाया था जो टीवी में जो आते हैं धारावाहिक, वो भी बना था हजार हजार बाहों वाली। इनकी जो ये काव्य कृतियां हैं। तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, ये देखो तुमने कहा था पुरानी जूतियों का कोरस, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, और मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा। देखो ये इनकी प्रमुख काव्य कृतियां हैं। कौन कौन सी है एक बार हम इनको पूरा दोबारा से देख लेते हैं। युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, और मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा। ये इनकी प्रमुख काव्य कृतियां थी। नागार्जुन ने देखो कविता के साथ साथ उपन्यास और अन्य गद्य विधाओं में भी लेखन किया है। यानी उन्होंने केवल कविताएं ही नहीं लिखी, कविताओं के अलावा और भी जो गद्य, कविता क्या है, पद्य की विधा है। कविता क्या है, कविता पद्य की विधा है। पद्य के साथ साथ इन्होंने देखो गद्य की विधाएं भी लिखी। उन गद्य की विधाओं में प्रमुख थे उपन्यास और निबंध इत्यादि। आगे देखो, उनका संपूर्ण कृतित्व नागार्जुन रचनावली के नाम के सात खंडों में प्रकाशित है। देखो जिस प्रकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के जितनी भी रचनाएं थी वो निराला रचनावली के आठ खंडों में विभाजित थी, उसी प्रकार नागार्जुन का जो कृतित्व है वो नागार्जुन रचनावली के सात खंडों में प्रकाशित है। साहित्यिक योगदान के लिए, यानी इन्होंने साहित्य में जो योगदान दिया उसके लिए इन्हें अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। इन्हें बहुत से पुरस्कार मिले, जिनमें प्रमुख है हिंदी अकादमी पुरस्कार, दिल्ली का शिखर पुरस्कार, उत्तर प्रदेश का भारत भारती पुरस्कार एवं बिहार का राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार। बच्चों, आपकी परीक्षा में एक लेखक और एक कवि का परिचय अवश्य आता है। आपको प्रत्येक लेखक का जीवन परिचय और उनका कृतित्व परिचय याद रखना है, साथ ही उनके पुरस्कार। यदि आपको इतना बड़ा याद ना रहे तो आप केवल लेखक का या कवि का इतना याद रख सकते हैं उनका जन्म कहाँ हुआ और उन्होंने उनकी उन्होंने किस तरीके से शिक्षा प्राप्त की, साथ ही उनकी मृत्यु कब हुई। इसके अलावा आप उनकी कृतियाँ याद रख सकते हैं, जो कृतियाँ जैसे इनकी या नागार्जुन की है, ये याद रख सकते हैं। साथ ही अगर आपको सारे पुरस्कार उनके याद नहीं रहते तो दो से चार पुरस्कार आपको उनके याद रखने होंगे। तो नागार्जुन को देखो कितने पुरस्कार मिले, हिंदी अकादमी, दिल्ली का शिखर सम्मान, उत्तर प्रदेश का भारत भारती पुरस्कार एवं बिहार का राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार उन्हें प्राप्त हुआ। मैथिली भाषा में कविता के लिए उन्हें साहित्य अकादेमी पुरस्कार प्रदान किया गया। देखो ये अपनी जन्म भाषा इनकी मैथिली भाषा थी, ये बिहार के रहने वाले थे, इनकी मैथिली भाषा थी, तो मैथिली भाषा में इन्होंने बहुत सी कविताएं लिखी, उसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। राजनीतिक सक्रियता के कारण इन्हें अनेक बार जेल जाना पड़ा। ये राजनीति से पूर्व के कवि थे और साथ ही उन दिनों आज़ादी का आंदोलन चल रहा था, उस आज़ादी के आंदोलन के दौरान इन्हें कई बार जेल जाना पड़ा। हिंदी और मैथिली में समान रूप से लेखन वाले नागार्जुन ने बांग्ला और संस्कृत में भी कविताएं लिखी। देखो हिंदी में भी ये जो कविताएं लिखते थे उसी के समान ही मैथिली भाषा में भी कविताएं लिखते थे। मैथिली और हिंदी के अलावा इन्होंने बांग्ला और संस्कृत में भी कविताएं लिखी, क्योंकि इन्होंने बचपन में ही संस्कृत पाठशाला में अध्ययन किया, इसलिए इनकी संस्कृत बहुत अच्छी थी। मातृभाषा मैथिली, इनकी मातृभाषा कौन सी थी? मैथिली थी, क्योंकि ये बिहार के रहने वाले थे। मातृभाषा मैथिली में वे यात्री के नाम से प्रतिष्ठित है, यानी मैथिली में इन्होंने जितनी भी कविताएं लिखी वो यात्री के नाम से लिखी। लोक जीवन से गहरा सरोकार रखने वाले नागार्जुन भ्रष्टाचार, राजनीतिक स्वार्थ और समाज की पतनशील स्थितियों के प्रति अपने साहित्य में विशेष सजग रहे। आप देखो इन लाइनों को समझो। लोक जीवन से यानी जनसाधारण से जुड़े हुए थे नागार्जुन थे, तो उन दिनों आज़ादी की जो क्रांति थी, आज़ादी का संघर्ष चल रहा था, तो लोक जीवन से इनका गहरा सरोकार यानी गहरा संबंध था। इसलिए नागार्जुन जी ने क्या किया, भ्रष्टाचार, राजनीतिक स्वार्थ और समाज की पतनशील स्थितियों के बारे में अपने साहित्य में बहुत कुछ लिखा है। वे व्यंग्य में माहिर हैं, यानी जो नागार्जुन थे वो व्यंग्य में माहिर थे, उनकी कविताओं में व्यंग्य झलकता है, साथ ही इसलिए उन्हें आधुनिक कबीर भी कहा जाता है। ये आपके प्रश्न बनता है कि छायावादेतर काल या छायावादी काल के उस कवि का नाम लिखिए जिन्हें आधुनिक कबीर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है इन्हें आधुनिक कबीर? क्योंकि इनकी कविताओं में कबीर के समान ही व्यंग झलकते हैं। किसके समान? कबीर के समान। साथ ही ये कबीर की तरह ही क्या थे, जनभाषा के निकट थे और कबीर की तरह ही ये घुमक्कड़ स्वभाव के थे, इसलिए इन्हें आधुनिक कबीर भी कहा जाता है।
देखो बच्चों, छायावादेतर दौर के वे एक ऐसे अकेले कवि हैं जिनकी कविता गांव की चौपालों और साहित्यिक दुनिया में समान रूप से लोकप्रिय रही। तो अभी आप देखो छायावादेतर दौर यानी छायावाद, छायावाद के जस्ट बाद यानी तुरंत बाद जो काल आया वो छायावादेतर काल रहा। ये छायावाद के अंतिम समय में थे, इसलिए इन्हें छायावादेतर दौर का कवि कहा जाता है। तो ये एक ऐसे कवि थे, इनकी कविताएं गाय गाँव की चौपालों पे भी गाई जाती थी। गाँव की चौपालों पे लोग इकट्ठे होके भी इनकी कविताएं गाते थे। साहित्यिक, साथ ही साहित्यिक दुनिया में भी समान रूप से इनकी कविताएं लोकप्रिय रही। यानी जितने ये साहित्य में ऊंचे उठे उतने ही जनमानस में भी छाए हुए थे। वे वास्तविक अर्थों में जन कवि हैं। क्या है? जनता के कवि हैं। किसके कवि हैं? जन कवि है, यानी जनता की भाषा बोलने वाले कवि थे, तभी तो गांव की चौपालों पे इनकी कविताएं गाई जाती थी। सामयिक बोध और गहराई से जुड़े नागार्जुन की आंदोलन धर्मी कविताओं को व्यापक लोकप्रियता मिली। सामयिक बोध का मतलब है यहाँ यानी सामाजिकता से जुड़ना, समाज से जुड़ना, जनमानस से जुड़ना, उनकी गहराइयों से जुड़े हुए नागार्जुन की जो आंदोलन धर्मी कविताएं थी, जो आंदोलन में ओज भर रही थी, क्रांति भर रही थी, लोगों में जोश भर रही थी आज़ादी के प्रति, उन कविताओं को बहुत व्यापक लोकप्रियता मिली। उन्हीं कविताओं के माध्यम से लोगों में जोश की भावना आई। नागार्जुन ने किस तरीके की कविताएं लिखी है? देखो, नागार्जुन ने छंदों में काव्य रचना की। किसमें की? छंदों में काव्य रचना की, यानी तुकबंदी की, और मुक्त छंद में भी इन्होंने काव्य रचना की है। तो ये हमारे नागार्जुन का साहित्यिक परिचय यानी उनका कृतित्व परिचय रहा है। आज हम उनकी हमारी पाठ्य पुस्तक में जो कविता आई है दंतुरित मुस्कान, दंतुरित मुस्कान, इसके बारे में जानेंगे। पहले हम ये जान लेते हैं कि हमारे पाठ में क्या आया है, उसके बाद हम कविता को शब्दार्थ और सहप्रसंग व्याख्या के साथ पढ़ेंगे। देखो, यह जो दंतुरित मुस्कान कविता में क्या है, एक छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर कवि के मन में जो भाव उमड़ते हैं उन्हें कविता में अनेक बिंबों के माध्यम से प्रकट किया गया है। बिंबों यानी परछाई या प्रतिबिंब के माध्यम से प्रकट किया गया है कि एक छोटा बच्चा जो होता है उसकी मुस्कान देख करके जो कठोर से कठोर पाषाण हृदय वाला व्यक्ति होता है वो भी पिघल जाता है। तो दंतुरित मुस्कान का मतलब छोटे-छोटे दांत दिखा करके बच्चा जब मुस्कुराता है तो व्यक्ति के मन पर क्या प्रभाव पड़ता है उसके बारे में यहाँ बताया गया है। कवि का क्या मानना है? कवि कहते हैं कि इस सुंदरता में ही जीवन का संदेश है, यानी बालक की मुस्कान में ही जीवन का संदेश है। और इस सुंदरता की व्याप्ति ऐसी है, यानी बालक की मुस्कान की सुंदरता की व्याप्ति ऐसी है कि कठोर से कठोर मन भी पिघल जाए। यदि कोई बहुत ही गुस्से वाला व्यक्ति हो, बहुत ही पाषाण हृदय व्यक्ति हो, लेकिन जब वो बच्चे की, छोटे से बच्चे की मुस्कान को देखता है, बच्चा जब उसको देखकर मुस्कुराता है तो वह भी, उसका हृदय भी पिघल जाता है।
इस दंतुरित मुस्कान की मोहकता तब और बढ़ जाती है जब उसके साथ नज़रों का बांकपन जुड़ जाता है। यानी नज़रों का बांकपन जुड़ना, यानी बच्चा जब मुस्कुरा रहा है और मुस्कुरा करके एक टक जब वो किसी को देखता रहता है तो वो बहुत सुंदर लगने लगता है और क्या होता है, तब उसकी मुस्कान की मोहकता और अधिक बढ़ जाती है, यानी वो बच्चा और प्यारा लगने लगता है। तो देखो बच्चों, अब हम इस कविता को सप्रसंग इसकी व्याख्या करेंगे शब्दार्थ और भावार्थ के साथ। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। यानी कवि यहाँ बच्चे से कह रहा है, किससे कह रहा है? बच्चे से। दंतुरित का अर्थ है बच्चों के लिए नए नए दांत, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके छोटे छोटे नए नए दांत निकलते हैं, उन्हें कहते हैं दंतुरित। मृतक, मृतक का अर्थ है मरे हुए। अब इसका हम पहले प्रसंग देख लेते हैं। प्रस्तुत पद्यांश नागार्जुन द्वारा रचित यह दंतुरित मुस्कान, कौन सी कविता है? यह दंतुरित मुस्कान कविता से लिया गया है। कवि ने इसमें छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर मन के भावों को प्रकट किया है। यानी जो हम ये पद्य भाग पढ़ेंगे, इस पद्य भाग को कहाँ से लिया गया है? नागार्जुन द्वारा रचित कविता यह दंतुरित मुस्कान से लिया गया है और इसमें छोटे बच्चों की मनोहारी मुस्कान देखकर मन के भावों को इसमें प्रकट किया गया है। तो क्या है, तुम्हारी ये दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। तो कवि यहाँ बच्चे से क्या कह रहा है कि तुम्हारे जो छोटे छोटे दांतों वाली मुस्कान है, ये मरे हुए व्यक्ति में भी यानी मुर्दे में भी जान डाल देती है। यानी बहुत थका हारा क्लांत व्यक्ति जब होता है और जब वो बच्चे की मनमोहक मुस्कान को देखता है तो वो भी जीवंत हो उठता है। देखो हम इसकी व्याख्या देखते हैं। कवि नन्हे बच्चे को संबोधित करते हुए कहते हैं कि तुम्हारे नन्हे नन्हे निकलते दांतों वाली मुस्कान इतनी मनमोहक है, यानी छोटे छोटे दांत जो बच्चे के मुंह में अभी निकल रहे हैं, अभी पूरी तरह निकले नहीं हैं, उन दांतों को लेकर के जब बच्चा मुस्कुराता है तो कवि कहता है वो इतनी मनमोहक है कि ये मरे हुए आदमी में भी जान डाल सकती है, यानी मुर्दा भी जीवित हो सकता है तुम्हारी इस मुस्कान को देख करके। तो यहाँ ये क्या है, ये एक प्रतीक बताया गया है कि बच्चे की मुस्कान इतनी सुलभ होती है, इतनी सुंदर होती है, इतनी मनमोहक होती है कि मुर्दा तो कभी जीवित तो नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ ये बताया गया है यदि मुर्दा तुम्हारी मुस्कान को देख ले तो वह भी जीवित हो जाता है। कहने का आशय यह है कि यदि कोई निराश, उदास और बेजान क्लांत व्यक्ति भी तुम्हारी इस दंतुरित मुस्कान को देख ले तो वह भी एक बार प्रसन्नता से खिल उठे। यानी वह व्यक्ति जो अपने जीवन से निराश हो गया है, परेशान है, यानी उसको अब जीने की इच्छा नहीं रही है, बहुत क्लांत है, थका हुआ है, यदि वह व्यक्ति भी तुम्हारी क्या कर ले, मुस्कान को देख ले तो क्या उठे, जीवन तो उठे, उसका जीवन भी प्रसन्न हो जाए, उसका मन भी बहुत खुश हो जाए और उसके मन में इस दुनिया की ओर आकर्षण जाग उठे। यानी जो वो इस अपने जीवन से निराश हो गया है, जो इस दुनियादारी से तंग आ चुका है, वो व्यक्ति भी क्या करे, उसका मन भी वापस से जीने के लिए उत्सुक हो उठे या उसके मन में भी जीवन की लालसा जग जाए।
आगे देखो, धूली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। जलजात यानी जल में जन्म लेने वाले। जलजात का अर्थ होता है जो जल में जन्म लेता है। जल में जन्म लेने वाले कौन होते हैं? जल में जन्म लेने वाले कमल। जल में जन्म लेने वाला कौन है? कमल। तो आप देखो कवि यहाँ कह रहा है धूली धूसर तुम्हारे ये गात। धूली धूसर का अर्थ है धूल से सने हुए। छोटे बच्चे होते हैं जो नीचे उतर जाते हैं, घुटनों के बल चलते हैं और धूल में लथपथ हो जाते हैं, उन्हें धूल का कोई ज्ञान नहीं होता है कि हम गंदे हो रहे हैं या क्या हो रहे हैं। तो धूल से सने हुए गात, गात का अर्थ है यहाँ शरीर। देखो देह और तन, ये शब्द हमने सुने थे शरीर के लिए, लेकिन नागार्जुन ने यहाँ एक नए शब्द का प्रयोग किया है शरीर के लिए, गात, यानी शरीरांग, यानी शरीर के अंग या शरीर। जलजात, जलजात का अर्थ है जल में जन्म लेने वाले, यानी कमल के फूल। कमल का पंकज पर्यायवाची हो सकता है, लेकिन यहाँ जो नागार्जुन ने कमल का पर्यायवाची लिया है वो लिया है जलजात। तो कुछ नए शब्द यहाँ आए हैं। तो देखो कवि क्या कहते हैं कि धूली धूसर तुम्हारे ये गात, कि तुम्हारे इस धूल से सने हुए नन्हे तन को जब मैं देखता हूँ, धूली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। तो ऐसा लगता है मानो कि कमल के फूल है जो तालाब को छोड़ करके मेरी झोपड़ी में खिल उठे हो। यानी बच्चे को यहाँ किससे उपमा दी गई है? बच्चे को यहाँ, बच्चे को यहाँ कमल से उपमा दी गई है। जिस प्रकार कमल क्या होता है, जल में खिलता है, तो उसी प्रकार कवि यहाँ कह रहा है कि तुम्हारा जो धूली धूसर शरीर है, गुलाबी गुलाबी छोटा सा शरीर है तुम्हारा, वो इस तरह प्रतीत हो रहा है मानो कि जल को छोड़ करके कमल मेरी झोपड़ी में आ गए हैं। कहने का आशय है कि तुम्हारा सुंदर सुकोमल मुख कमल के समान प्रतीत हो रहा है। यानी बच्चे का जो मुख है जो धूल से सना हुआ है, फिर भी वो कैसा प्रतीत हो रहा है, कमल के समान प्रतीत हो रहा है, जिसे देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। यानी कवि कहते हैं कि तुम्हारे इस मुख को देखकर मेरा मन प्रसन्न हो जाता है। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण, पिघलकर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। देखो यहाँ परस का अर्थ है स्पर्श। क्या है परस का अर्थ? स्पर्श करना या किसी को छूना। प्राण, जीवन, पाषाण का अर्थ है पत्थर। तो देखो हम इसकी व्याख्या देखते हैं। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण, यानी ऐसा लगता है कि तुम जैसे प्राणवान का स्पर्श पाकर पिघलकर जल बन गया हो गया हो, पिघलकर जल बन गया होगा कठिन पाषाण, यानी वे चट्टानें पिघलकर जल बन गई होंगी। देखो क्या कवि कहना चाहते हैं कि तुम जैसे जीवंत, प्राणवान का अर्थ है यहाँ जीवंत स्फूर्ति वाले बच्चे, बच्चों में कुछ ज़्यादा उत्साह, स्फूर्ति, जीवंतता ज़्यादा ही दिखाई देती है। छोटे बच्चे बहुत मतलब एनर्जेटिक होते हैं, ऊर्जा से भरपूर होते हैं। तो तुम्हारे जैसे प्राणवान का स्पर्श पाकर ये चट्टाने चट्टाने पिघल कर जल बन गई। चट्टानों का मतलब है जो कठोर हृदय वाला व्यक्ति है, यहाँ चट्टानों से मतलब है जो कठोर हृदय वाले व्यक्ति हैं वो भी पिघल गए हैं, यानी उनका मन भी सुकोमल हो गया है। और कहने का आशय यह है कि बच्चे की जब मधुर मुस्कान मधुर मुस्कान पाषाण हृदय मनुष्य को भी पिघलाकर अति कोमल हृदय वाला बना देती है। यानी जब बहुत पाषाण हृदय वाला व्यक्ति भी जब मन बच्चे की कोमल मुस्कान को देखता है तो सुंदर मुस्कान को देखता है तो उसका हृदय भी कोमलता से भर जाता है। छू गया तुमसे कि झरने लगे पड़े शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। अब आप देखो शेफालिका क्या होती है, फूलों वाला एक पौधा होता है जिससे फूल झड़ते रहते हैं हमेशा। आपने देखा बांस बहुत कठोर होता है, साथ ही बबूल में भी कांटे होते हैं। बांस की भी अगर बांस को ज़्यादा जोर से पकड़ो या कुछ करो तो उसकी भी फांस चुभने जैसी लगती है, और बबूल में तो कांटे होते हैं, लेकिन शेफालिका का जो पौधा होता है इससे फूल लगातार झड़ते रहते हैं। तो कवि क्या कह रहे हैं, छू गया तुमसे कि झरने लगे, लग पड़े शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। तो देखो नन्हे से बच्चे के जब शरीर का स्पर्श पाया तो बांस और बबूल के जो वृक्ष थे वो भी शेफालिका के फूलों की तरह झरने लगते हैं। कवि क्या कह रहा है, कवि ये कह रहा है कि जब तुम्हारे शरीर का हम स्पर्श पाते हैं तो ऐसा लगता है मानो बांस और बबूल के जो पौधे हैं वो भी शेफालिका के फूल की तरह फूल को गिरा रहे हैं या झरा रहे हैं। आशय यह है कि कवि का जो मन है वो बांस और बबूल की बात ही शुष्क है, कठोर है, झकरीला हो गया था। कवि का मन कैसा हो गया था, बबूल और बांस के जो बबूल और बांस का जो पौधा होता है या पेड़ होता है उसकी भांति शुष्क यानी सूखा, कठोर और झकरीला यानी कांटों से भरा हुआ, झाड़ झंकड़ वाला ऐसा हो गया था। लेकिन बच्चे की मधुर मुस्कान को देख करके वो कह रहा छू गया तुमसे, जब मैं तुमसे छू गया, कवि कह रहे हैं जब मैंने तुमको स्पर्श कर लिया या तुमको टच कर लिया तो झरने लगे शेफालिका के फूल। यानी मैं जो बांस जैसा व्यक्ति, मैं जो बबूल के जैसा व्यक्ति जब तुमसे स्पर्श पा गया तो ऐसे लगा जैसे शेफालिका के फूल झर पड़े हो। यानी बच्चे की मधुर मुस्कान को देखकर उसका मन भी पिघलकर शेफालिका के फूलों की तरह सरस और सुंदर हो गया। यानी कुल मिलाकर के यहाँ कवि ये कहना चाहते हैं कि बच्चे की दंतुरित मुस्कान देख करके एक जो निराश क्लांत व्यक्ति होता है, जो पाषाण हृदय वाला व्यक्ति होता है, जो अपने जीवन से निराश हो उठता है, उसके मन में भी जीवन के प्रति आकर्षण पैदा हो जाता है। तो देखो बच्चों, हम ये जो पद्य भाग हमने पढ़ा इसकी विशेषता देखते हैं। बच्चों की मुस्कान का सजीव वर्णन हुआ है।
छोटा बच्चा आपका भी देखो जो वो मुस्कुराता है तो कितना प्यारा लगता है, हंसता है तो वो कितना सुंदर लगता है। तो यहाँ उसका सजीव वर्णन हुआ है कि बच्चे के मुस्कुराने से क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं। बच्चे की मधुर मुस्कान पाषाण हृदय मनुष्य को भी पिघलाकर कैसा बना देती है, कोमल बना देती है। चाहे कितना भी कठोर हृदय व्यक्ति हो, चाहे कितना ही गुस्से वाला व्यक्ति हो, चाहे कितना ही जकरीला व्यक्ति हो, जब बच्चा उसके सामने मुस्कुराता है तो वह भी क्या हो जाता है, कोमल हृदय वाला बन जाता है। देखो कड़ी बोली, खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग किया गया है, बिल्कुल साफ साफ शब्द आपको समझ में आ रहे हैं। तत्सम शब्दों का प्रयोग किया गया है, साथ ही इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार आया है। कौन सा अलंकार आया है? उत्प्रेक्षा अलंकार आया है। भावार्थ सहज एवं सरल है, मतलब भावार्थ सहज और सरल से मतलब ये है कि जैसे हम पढ़ रहे हैं पद भाग को, जैसे देखो छू गया तुमसे कि झरने लगे पेड़ शफालिका के फूल, तो हमको पढ़ने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आई है। यानी अवधी भाषा और ब्रज भाषा को समझने में हमको थोड़ा कठिन पड़ते हैं क्योंकि उसमें तद्भव शब्द आते हैं, लेकिन इसमें कौन से शब्द आए हैं, इसमें तत्सम शब्द आए हैं, इसलिए भाषा बहुत ही सहज एवं सरल है। तो देखो बच्चों, आज हमने कवि नागार्जुन का जीवन परिचय जाना, उनका कृतित्व परिचय जाना, उनकी रचनाएं जानी, उनको कौन-कौन से पुरस्कार मिले इसके बारे में जाना, साथ ही उनकी जो ये कविता है यह दंतुरित मुस्कान, यानी छोटे बच्चे की जो मुस्कान है उसके क्या प्रभाव होते हैं, इसको शब्दार्थ, भावार्थ और प्रसंग सहित हमने इसको जानने का प्रयास किया। बच्चों आप इसे पढ़िए और पढ़ कर के लिखने का अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।